नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्याज फसल के बारे में। Pyaj_Ki_Kheti बहुत सारे किसान भाई करते हैं और प्याज की फसल में सबसे मुख्य जो समस्या आती है वो आती है पीलापन की। पीलापन की समस्या आने के बाद में प्याज फसल में झुलसा रोग आता है और उसी झुलसा रोग की वजह से प्याज की फसल पूरी तरीके से बर्बाद होने की कगार पर आ जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और कुछ दवाइयाँ, कुछ फंगिसाइड आपको इस वीडियो में बताएंगे जिनका स्प्रे करके आप अपनी प्याज की फसल को चार से पाँच दिन के अंदर ही फिर से हरी भरी कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो उन सभी किसान भाइयों से मेरा निवेदन रहेगा कि सबसे पहले आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को नीचे स्क्रीन पर दिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में एक घंटी के निशान को ऑल पर दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल पर नई-नई जानकारियाँ देखने को मिलती रहें। किसान भाइयों, बात करते हैं प्याज की फसल के बारे में। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आपकी प्याज की फसल कितने दिन की है ये जल्दी से आप कमेंट में ज़रूर बताइए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं प्याज के बारे में। तो मुझे कुछ किसान भाइयों के कॉल भी आए थे जिन्होंने खरीफ सीजन की प्याज की फसल लगा रखी है, तो उनकी प्याज फसल में पीलापन की समस्या आ रही है। तो हो सकता है अधिकतर किसान भाइयों के खेतों में भी यह समस्या आ सकती है। अब बात करते हैं सबसे पहले कि जो पीलापन की समस्या होती है और झुलसा रोग की समस्या होती है, इसके आने के पीछे कौन-कौन से कारण मुख्य रूप से होते हैं। सबसे पहले कारण ये होते हैं जो थ्रिप्स और फंगस की समस्या हमारे खेतों में आती है, उस वजह से पीलापन और झुलसा रोग की समस्या आती है। थ्रिप्स की वजह से फंगस पनपती है और फंगस और थ्रिप्स अगर आपकी फसल में आ जाते हैं तो उससे पीलापन की समस्या और झुलसा रोग की समस्या आ जाती है। इसके अलावा अगर सुबह के समय तापमान कम है और दिन के समय में ज़्यादा मात्रा में धूप आती है तो उस वजह से भी प्याज की फसल में पीलापन की समस्या देखी जाती है। इसके अलावा अगर आपके खेत में ज़्यादा पानी का भराव होता है तो उस वजह से भी फंगस पनपती है और उसी वजह से पीलापन आ जाता है। तो यह कुछ कारण मुख्य रूप से रहते हैं। अब इसको समाधान, इसका समाधान कैसे किया जाए इसके बारे में बात करते हैं। तो इसके लिए आपको एक कीटनाशक और एक फंगिसाइड का स्प्रे करने की आवश्यकता है। कीटनाशक के बारे में अगर बात करें तो इसके रूप में आप सिजेंटा कंपनी की अलीका का उपयोग कर सकते हैं। थाईमेथाऑक्सम प्लस लेमडा साइलोथ्रिन का टेक्निकल का आप प्याज फसल में स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा फंगिसाइड की बात की जाए तो फंगिसाइड के रूप में आप धानुका कंपनी की कोनिका का स्प्रे कर सकते हैं, जिसके अंदर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड प्लस कासोगामाइसिन, इसके अंदर फंगिसाइड और बैक्टीरिसाइड दोनों ही टेक्निकल पाए जाते हैं, तो यह काफ़ी शानदार रिजल्ट देगी।
तो आप इन दोनों कीटनाशक और फंगिसाइड को आपस में मिक्स करके अपनी प्याज की फसल में स्प्रे करें। जब आप स्प्रे करते हैं तो उस समय पर चिप को ज़रूर मिला लेवें ताकि आपकी दवाइयों का रिजल्ट अच्छा मिल सके। और अगर आप यह स्प्रे पाँच दिन के अंतराल में दो दो बार कर देते हैं तो आपकी प्याज की फसल मात्र सात से आठ या फिर जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप स्प्रे करेंगे तो जल्दी से जल्दी हरी भरी हो जाएगी। तो किसान भाइयों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और वीडियो अच्छा लगने पर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।